हमारे पिछले वीडियो में हमने लॉयर, बैरिस्टर और Advocate की लीगल टर्मिनोलॉजी और इनके बीच के डिफरेंस के बारे में बात करी थी। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं attorney general of India, solicitor general, additional solicitor general और advocate general के बारे में। हाय एवरीवन, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं knowledge maverick. शुरुआत करते हैं attorney general of India. हालिया attorney general of India हैं Shri K K. Venugopal. Attorney general का अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति खुद करते हैं और इनका जो टेन्योर होता है उसको एक्सटेंड करने की पावर भी राष्ट्रपति के पास होती है। Current attorney general of India Shri K K. Venugopal का अपॉइंटमेंट पूर्व राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी द्वारा किया गया था। उनको रीअपॉइंट राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किया और अभी उनका टेन्योर अगले साल 29 जून 2023 को पूरा हो जाएगा। attorney general का काम होता है गवर्नमेंट ऑफ India को लीगल एडवाइस देना। attorney general को first law officer of India कह के भी संबोधित करा जाता है। जिस प्रकार की भी लीगल एडवाइस सरकार को चाहिए होती है, केंद्र सरकार को, वो attorney general प्रोवाइड करते हैं। अगर केंद्र सरकार को कोई कानून बनाना है, हटाना है या उसमें कोई संशोधन करना है तो उसकी भी जिम्मेदारी attorney general of India की होती है। attorney general of India देश के कानूनी मामले सुप्रीम कोर्ट ऑफ India में रिप्रेजेंट भी करते हैं। वो देश के प्रिंसिपल Advocate भी होते हैं। attorney general एक संवैधानिक पद है, मगर attorney general की सहायता के लिए solicitor general जो होते हैं वह एक संवैधानिक पद नहीं है, वह एक स्टैट्यूटरी पोजीशन है, यानी कि वैधानिक पद है। solicitor general of India का काम भी attorney general की सहायता करना होता है और वो भी देश के बिहाफ में सुप्रीम कोर्ट में या देश के दूसरी अदालतों में देश के मामले कानूनी तौर पे रिप्रेजेंट करते हैं। और गवर्नमेंट को कोई भी पॉलिसीज बनानी हो या वही अमेंडमेंट या न्यू पॉलिसी इनैक्ट करनी हो या नया कोई कानून लाना हो तो उसमें भी solicitor general attorney general की सहायता करते हैं। Solicitor general of India attorney general की सहायता करते हैं, मगर solicitor general of India की जो सहायता करते हैं वो होते हैं additional solicitor general of India. Additional solicitor general of India पूरे 16 की संख्या में हो सकते हैं। फिलहाल के solicitor general of India जो हैं वो हैं श्री tushar mehta. अब बात करते हैं advocate general की। जिस तरह से Solicitor general, attorney general देश को रिप्रेजेंट करते हैं, उसी तरह से advocate general राज्य के लीगल एडवाइजर होते हैं। जैसे कि आप उत्तर प्रदेश के हैं तो उत्तर प्रदेश के जो advocate general होंगे वो उत्तर प्रदेश के जो कानूनी मसले होते हैं उनमें सरकार को लीगल एडवाइस प्रदान करते हैं। Attorney general of India, solicitor general of India, additional solicitor general of India और advocate general ये प्राइवेट प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, मगर उसमें कंडीशन ये है कि कोई भी मामला देश या राज्य के खिलाफ ना हो, क्योंकि वो देश के वकील हैं और राज्य के वकील तो हैं ही, मगर किसी भी मामले में वो राज्य और देश के खिलाफ खड़े नहीं हो सकते। जानकारी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। धन्यवाद। जय हिंद।